आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Neoclasseshalsi में। आज का हमारा प्रश्न है कि मानव भूगोल क्या है और इसके उपक्षेत्र कौन-कौन से हैं। परिभाषा। मानव भूगोल भूगोल की एक शाखा है जो मनुष्यों और उनके समुदायों, संस्कृतियों, अर्थव्यवस्थाओं और उनके पर्यावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करती है। इसमें लोगों की भौगोलिक गतिविधियों, मानव जनसंख्या वितरण, प्रवास, शहरीकरण और आर्थिक गतिविधियों जैसे विषयों का विश्लेषण किया जाता है। मानव भूगोल में सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और आर्थिक पहलुओं को भौगोलिक दृष्टिकोण से समझने का प्रयास किया जाता है। मानव भूगोल के कई उपक्षेत्र हैं, जिनमें से प्रमुख निम्नलिखित हैं। सांस्कृतिक भूगोल, कल्चरल geography. इसमें हम विभिन्न संस्कृतियों और उनके भौगोलिक वितरण का अध्ययन करते हैं। आर्थिक भूगोल, इकोनॉमिक geography. यह आर्थिक गतिविधियों और उनके भौगोलिक वितरण पर केंद्रित है। जनसंख्या भूगोल, पॉपुलेशन geography. इसमें हम मानव जनसंख्या के वितरण, संरचना और प्रवासन का विश्लेषण करते हैं। शहरी भूगोल, अर्बन geography. यह शहरों और शहरीकरण की प्रक्रियाओं के अध्ययन पर केंद्रित है। राजनीतिक भूगोल, पॉलिटिकल geography. इसमें हम इसके राजनीतिक इकाइयों और सीमाओं का भूगोल के संदर्भ में अध्ययन करते हैं। समाज भूगोल, सोशल geography. यह समाजों और सामाजिक प्रक्रियाओं का भौगोलिक अध्ययन है। स्वास्थ्य भूगोल, हेल्थ geography. इसमें हम स्वास्थ्य और बीमारियों के भौगोलिक वितरण और उनके प्रभावों का अध्ययन करते हैं। पर्यावरण भूगोल, एनवायरमेंटल geography. यह मानव गतिविधियों और पर्यावरण के बीच पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन है। उपरोक्त उपक्षेत्र मिलकर मानव भूगोल की व्यापक समझ प्रदान करते हैं। इस तरह की और जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।